Telangana Movement और Telangana Literature के इंपॉर्टेंट शख्सियात पे हम लोग ये वीडियो बना रहे हैं। पहले वीडियो में हम लोगों ने तीन अहम शख्सियात का जिक्र किया, जिसमें सुरवरम प्रताप रेड्डी, बुरुगुल रामकृष्ण राव और कोतवाल वेंकट रामी रेड्डी है। आप उसका वीडियो हमारे डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स के फर्स्ट कमेंट में देख सकते हैं, ये उसका दूसरा वीडियो है। ये सीरीज़ आपको Telangana Movement और Telangana के Literature एंड culture को समझने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी, खासतौर पे ग्रुप टू के एस्पिरेंट्स के लिए। तो आज हम लोग फोर्थ पर्सनालिटी जिनका नाम है Ravi Narayan Reddy, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट शख्सियत हैं। इन्हों कब पैदा हुए? 1908 में पैदा हुए। कहाँ पे पैदा हुए इतना समझिए कि नलगोंडा के भुवनगीर में पैदा हुए। अब इनके जो कारनामे हैं इसको समझने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम लोग उस दौर को समझें कि वो कैसा दौर था। तो आपको मालूम है कि ये जो 1908 के बाद जो कुछ दौर है बिल्कुल कई इनकलाबी तहरीकों का दौर था। ख़ास तौर पे जो Telangana में जो उस वक्त का जो हैदराबाद स्टेट है वहाँ पे लैंडलॉर्ड्स की बर्बरियत थी, लोगों के पास ज़मीन नहीं होते थे और लैंडलॉर्ड्स बहुत ज़्यादा टैक्स लेते थे और निज़ाम के कुछ पॉलिसीज़ थे, वो पॉलिसीज़ से भी जो है ख़ास तौर पे नलगोंडा और तेलंग हैदराबाद स्टेट के दूसरे प्लेसेस में काफ़ी ज़्यादा नाराज़गी अवाम में रहती थी, बेरोज़गारी रहती थी और इसके अलावा जो लैंडलॉर्ड्स की जो बर्बरियत रहती थी, जो उनकी तरफ से मजालिम होते थे, वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक दिन हुआ करते थे। तब Ravi Narayan Reddy की हम बात करेंगे तो ये वो शख्स हैं जिन्होंने आंध्र महासभा की तीन मर्तबा सदारत की। आपको तो मालूम है आंध्र महासभा क्या है, लेकिन हम उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन एक और सबसे ख़ास बात यह है कि आपको तो मालूम है कि गांधी जी जो है 1930 के बाद सिविल डिसओबीडियंस डिसओबीडियंस मूवमेंट चलाए थे, तो Telangana की तरफ से आ, उस सिविल सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट में पार्टिसिपेट करने वाले सबसे पहले तेलुगु शख्स बोल सकते हैं आप इनको, Ravi Narayan Reddy. और एक बात यह है कि जो आंध्रा महासभा थे उसमें दो ग्रुप रहते थे। एक ग्रुप जो है थोड़ा मॉडरेट ग्रुप रहता था और एक ग्रुप जो है एक्सट्रीम आइडियोलॉजीज, एक्सट्रीम थॉट्स का ग्रुप रहता था। जो मॉडरेट ग्रुप रहता था वो कांग्रेस पार्टी की तरफ था कि हम लोग पॉलिटिकली कुछ भी करेंगे तो सत्याग्रह करेंगे, वो करेंगे, एकदम साइलेंट तरीके से। दूसरा जो एक्सट्रीम ग्रुप रहता था वो Ravi Narayan Reddy के वैसा था कि मतलब अगर मसला हल नहीं हुआ तो सीधा जो है फाइट करो, ये उनका गोरिल्ला टाइप का जो फाइट करना है वो था। तो जब आंध्र महासभा कायम होने के बाद एक दो ग्रुप रहते थे, एक जो है मॉडरेट, दूसरा एक्सट्रीम, इन दोनों में इख्तलाफात हो गए थे। तो उसके बाद ये हुआ कि आंध्र महासभा के दो ग्रुप हो गए, तो उसमें से जो पहला ग्रुप था जो मॉडरेट वो आंध्र महासभा हो गया, दूसरा Ravi Narayan Reddy की जो क़ियादत में कम्युनिस्ट आंध्रा महासभा ये बन गया। ये लोग क्या करते थे, गोरिल्ला फाइट करते थे, किसके खिलाफ, लैंडलॉर्ड्स के खिलाफ करते थे। और इन्हों ये समझते थे कि अगर आपको मसले का हल करना है तो सीधा आपको गोरिल्ला फाइट करना है, खामोशी से सत्याग्रह करने के दिन अब नहीं रहे, ऐसा इन्हों मानते थे। इसी सिलसिले में 1946 और 51 के दौरान आप तो मालूम है कि बहुत ज़्यादा Telangana हैदराबाद स्टेट में आपको मालूम है बहुत ज़्यादा तहरीकें चली थी। इस दौरान इन्हों जो है गरिल्ला रैतांगा पोराठा सायुधा पोराटम, तो इन्हों जो है किसानों के हक में बहुत बड़ी फाइट करे थे। और इसके इसका मकसद ये था कि भाई जो किसान है उनके पास लैंड नहीं है, लेकिन लैंडलॉर्ड्स के पास इतने हज़ारों एकड़ ज़मीन है, इनके खिलाफ लड़के जिनके पास ज़मीन नहीं है वो ज़मीन देना, ये इनके फाइट का मकसद था।
तो इन्हों जो है इनका जो ये इनकी ये जो तहरीक थी ये कहाँ कहाँ पे चलाए थे? नलगोंडा, वरंगल, खम्मम, करीमनगर, मेदक, आदिलाबाद, यहाँ तकरीबन 4000 गांव में ये तहरीक चलाए और इसके नतीजे में 4000 गांव जो है तकरीबन निज़ाम के हुकूमत के कंट्रोल से बाहर आ गए। इनके पास भी तकरीबन 700 एकड़ ज़मीन थी, तो इन्हें क्या करे कि 500 एकड़ ज़मीन दे दिए। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इन्हों जो है as a as a fighter भी थे, लेकिन साथ में जो है इन्हों जो है अदब के दिलदादा थे, तो इन्हों जो है नव्य साहित्य एक इदारा है तो इसको भी जो है कायम करे थे। और इसके अलावा यहाँ पे सबसे ख़ास बात यह जिक्र करना मकसद है कि 1952 में जब आपको तो मालूम है कि आम इंतखाबात हुए थे पूरे देश में, तो इन्हों जो है नलगोंडा पार्लियामेंट से इलेक्शन लड़े थे और इनको जो वोट मिले थे उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू से भी ज़्यादा वोट मिले थे। ये बात सबसे खास बात है। और एक इनकी तहरीक में सबसे खास बात यह है कि हरिजना सेवा संघम 1933 में शुरू करे थे। आपको तो मालूम है कि एक अनटचेबिलिटी का दौर था, लोग जो है एक मालूम है कि आपको जो हरिजन तबके से वाबस्ता है उनको हाथ भी नहीं लगाते, तो इन्होंने जो है उस वक्त उन दिनों में जो मतलब आ, कैसा बोलते हैं कि सब मिलके खाना खाने का ये कल्चर शुरू करे थे ताकि लोगों में जो है ये अनटचेबिलिटी की जो सोच है ये ख़त्म हो। तो ये जो है महात्मा गांधी भी जो है इसको इंस्पायर करे थे इस किस्म की सोच को कि हम सब बराबर है, हमारे में कोई बड़े कास्ट का छोटे कास्ट का ऐसा नहीं है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, याद रखिए। हमारे इस वीडियो के दूसरे सबसे अहम तरीन शख्स Shoeb Ullah Khan, आप भी इनके बारे में सुने होंगे, कई बार सुने होंगे, लेकिन आज हम इनके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। इन्हों भी जो है 1920 में पैदा हुए। अब आपको मालूम है कि 1920 का मतलब समझ जाइए कि ये भी जो है मीर उस्मान अली खान जो लास्ट निज़ाम है उनके दौर की बात है ये। और यहाँ पे इनकी भी तालीम जो है उस्मानिया यूनिवर्सिटी से हुई, लेकिन ही इज़ अ, जैसा हम लोग अभी पढ़े थे Ravi Narayan Reddy के बारे में, इन्हों जो है एक सहाफ़ी थे, ठीक है। तो इन्हों एक बेसिकली एक सहाफ़ी है और इन्हों जो है एक जो हफ्तावारी एक जो अखबार है जिसका नाम तेज़ है, यहाँ से इन्हों अपने करियर को शुरू करे थे। लेकिन इनके खुद का जो अखबार है जिसकी हम जो अब जिक्र करेंगे रैयत, ठीक है, रैयत लिखते तेलुगु वाले, ठीक है, लेकिन हम तो उर्दू वाले हैं तो हम लोगों को मालूम होना चाहिए, ठीक है। और इसमें जो है इन्हों जो लिखते थे बहुत ज़्यादा तनकीदी अंदाज में लिखते थे और निज़ाम के ख़िलाफ़ लिखते थे, निज़ाम के पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ लिखते थे, जो अवाम से उन्होंने जो है टच में नहीं रहते थे उस पर लिखते थे, और जो जो लैंडलॉर्ड्स की तरफ से जो पॉलिसीज़ इंप्लीमेंट होते थे उसके ख़िलाफ़ लिखते थे। तो ये दोनों अखबारात को जो है निज़ाम की हुकूमत ने पाबंदी लगा दी थी इन दोनों अखबारात पे। तो उसके बाद जो है इन्होंने एक इमरोज़ पेपर शुरू करे थे। तो उस वक्त के जो कांग्रेस लीडर थे, बाद में जो हैदराबाद स्टेट के first chief minister Burugula Ramakrishna Rao बहुत ज़्यादा सपोर्ट करे थे। तो इनका जो अखबार है इमरोज़, इमरोज़ का मतलब क्या है फारसी में आप लोग बताइए, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे इमरोज़ मतलब यहाँ इसमें खास तौर पे जो उस वक्त की गवर्नमेंट है उसके जो अवाम मुखालिफ पॉलिसीज है इसके खिलाफ जो है अखबारात लिखते थे, सॉरी आर्टिकल्स लिखते थे। और ये एक तरह से इमरोज़ जो न्यूज़पेपर है ये स्टेट कांग्रेस जो हैदराबाद स्टेट कांग्रेस है उसका एक तरह से माउथ पीस बन गया। माउथ पीस तो आप समझते हैं ना, जैसा आ, उनके नजरियात को रिप्रेजेंट करने वाला अखबार बन गया। तो ये जो अखबार है इमरोज़, इसके खिलाफ जो है आपको तो मालूम है कि उस वक्त की जो आप मालूम है ना कासिम रज़वी, ये लोग जो रज़ाकार थे उनको जो है ये हजम नहीं होता था ये आर्टिकल्स, तो ये लोग जो है ये वार्निंग दिए थे कि हम ये अखबारात को बंद कर देंगे और उनको ये बताया भी गया था Shoeb Ullah Khan को कि आपकी जान को खतरा है। तो यहाँ पे आप देखिए कि इनको जो है 1948 में अगस्त 20 को, तो ये वो दौर था, आपको मालूम है कि 1948 में क्या-क्या हुआ था। तो वो दौर में तकरीबन आज़ादी के एक साल के बाद उनको जो है एक लेटर आया था जिसमें उनको धमकी दी गई थी। तो उसके बाद जो है जो बुरगुल रामकृष्ण राव है कांग्रेस के लीडर, उन्होंने भी बोले थे कि आप अपना अपनी जान का ख्याल रखिए, एहतियात करिए। लेकिन अगस्त 21 को रात के 12 बजे अपना काम मुकम्मल करके जब घर को जा रहे थे तो इसी दौरान रास्ते में रजाकारों की तरफ से इन पर हमला किया जाता और इन पर जो है खंजरों के जरिए हमला करके इनका कत्ल कर दिया जाता। ठीक है, इनके साथ एक इस्माइल बोल के इनके असिस्टेंट रहते, उनका भी कत्ल कर दिया जाता। तो यहाँ पे इन्होंने एक बोले थे कि भाई इमरोज जो अखबार है ये रुकना नहीं चाहिए और हक की जीत होगी, ये बोलते हुए इनका इंतकाल हुआ है। तो ये बात याद रखिए, ठीक है, इन्हों बेसिकली शायर नहीं सहाफ़ी हैं। अब जैसा आपको मालूम है आज हम तीसरे शायर के बारे में पढ़ेंगे जिनका नाम है Daasarathi Krishnamacharyulu. ठीक है, जैसा उर्दू में अल्लामा इकबाल कैसे हैं वैसा Telangana से अगर कोई उस लेवल के टॉप शायर अगर है तो इनका नाम आता। बाज़ाब्ता Telangana में सालाना एक अवार्ड भी इन्हीं के नाम से दिया जाता। ठीक है, ये खास तौर पे याद रखिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इनकी पैदाइश 1927 में कहाँ पे हुई थी आपको मालूम है, जिला वरंगल के मानुकोटा में हुई थी। ये मानुकोटा भी काफी एक, एक, एक इनकलाबी प्लेस माना जाता है। जब इन्हों जो है आपको मालूम है कि वरंगल में इब्तिदाई तालीम हासिल करने के बाद हैदराबाद आए थे, तो यहाँ पे सबसे ख़ास बात यह है कि इनकी, इनको अदब से इतनी दिलचस्पी थी कि इन्हों अरबी और फारसी ज़बान को भी जानते थे, ये बात आप याद रखिए। और जब हैदराबाद आए थे तो यहाँ पे आंध्र महासभा है, फिर लाइब्रेरीज का मूवमेंट चला था, फिर आर्य समाज का मूवमेंट था, तो ये सब चीज़ों से इन्हों बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए थे। और इसके अलावा इन्हों जो है इंग्लिश, पर्शियन, अरबिक और संस्कृत, उर्दू और आंध्रा के जो शायर हजरात हैं इनके शायरी के बारे में पढ़ के बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए थे। और एक लाइन Telangana में काफ़ी ज़्यादा मशहूर है इनकी शायरी का है, जैसा ना Telangana कोटि रतना लबीना, ये इतना ज़्यादा मशहूर है कि जब से Telangana Movement में 2009 से देख रहा था, जब से ये लाइन जो है मेरे जहन में है, ये, ये लाइन इनकी ही लिखी हुई है, ना Telangana कोटि रतनाला वीना बोल के। तो इन्हों जो है आ, इनकी एक जो है ख़ास तौर पे जो इनके अग्निधारा बोल के है, ये भी काफ़ी ज़्यादा मशहूर है, इनकी शायरी का एक मजमुआ है ये। इसके अलावा तिमिरमलो सयरम इनकी एक तहरीरात है, तो इसको जो है आ, मालूम है कि साहित्य अकेडमी है जो कि आपको सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से दिया जाता है, तो इसके तिमिरमलो समरम सयरम इस, इस पे जो है इनको साहित्य अकेडमी का अवार्ड मिला। तो इसके अलावा आंध्रा महासभा में भी जो है काफ़ी एक्टिव रोल प्ले करे थे इन्हों, और आंध्रा सारस्वता परिषद तो इसको कायम करने वाले शख्सियात में भी इनका शुमार होता। तो इसके अलावा Telangana के जो मुसन्निफ़ीन हैं इनका एक इदारा है Telangana रचयितला संघम, इसको कायम करने वाले भी Daasarathi Krishnamacharya ही हैं। और आपको मालूम है 1946 के बाद Telangana में हैदराबाद स्टेट में एक आर्म स्ट्रगल हुआ था, तो उस वक्त भी जो है इनके तहरीरात काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव रोल प्ले करे थे और इनके तहरीरात का असर ये हुआ कि Telangana के डिस्ट्रिक्ट्स में काफ़ी ज़्यादा असर जो है लोग जो है बड़े पैमाने पर हिस्सा लिए थे जो आर्म स्ट्रगल हुआ था आप जानते, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनके तहरीरात में महांध्रोद्यमम, और रुद्रवीणा, मारपू ना मारपू, ध्वजमित्तिना प्रजा, ठीक है, ये इनके तहरीरात में से हैं और इनके इनके गाने भी जो है काफ़ी ज़्यादा मशहूर है ये। और एक सबसे यहाँ पे जिक्र करने का मकसद ये है कि इनके नाम से Telangana में जो है एक अवार्ड भी दिया जाता है सालाना तौर पे, जो कि अदब और लिटरेचर में जो अहम सरगर्मी अदा करते Telangana की तरफ से, उनको Daasarathi Krishnamacharya अवार्ड दिया जाता। इसके तहत जो है एक लाख एक हज़ार एक सौ सोलह रुपये जो है नकद भी दिया जाता। और जो है इस मरतबा दो लोगों को ये अवार्ड दिया, एक का नाम है जूकंटी जगन्नाथम, इनको ये अवार्ड मिला था इस मरतबा आई थिंक जून में। और अंदेश्री एक Telangana के दूसरे शायर हैं, उनको भी जो है इनके नाम से अवार्ड दिया गया है। ये बात याद रखिए। Thank you so much.